दोस्तों, ये कहानी Vampire और भेड़ियों के बीच की लड़ाई की है, जो आपस में एक दूसरे को मिटाना चाहते थे। दोस्तों, कहानी की शुरुआत में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम Selene है और वो एक Vampire है। Selene शुरुआत में एक रेज नाम के भेड़िए को देखती है तथा उसे मारने के लिए एक और Vampire अपने साथ ले जाती है। जैसे ही वे स्टेशन पर पहुंचते हैं, रेज को शक हो जाता है और वो उन पर फायरिंग करने लगता है। फायरिंग करते ही पूरे स्टेशन पर अफरा तफरी मच जाती है। तभी Selene के साथ वाले Vampire को गोली लग जाती है और वो वहीं मर जाता है। Selene ये देखकर सोच में पड़ जाती है कि आखिर Vampire गोली से कैसे मर सकता था। तभी Selene अपने आप को बचाने के लिए फायरिंग करने लग जाती है और वहां से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन वहां से निकलना आसान नहीं था। तभी रेज भेड़िया Selene के साथ वाले एक और Vampire के पीछे पड़ जाता है और उसे अपने रूप में आकर मार देता है। अब Selene अकेली बची थी और वो उससे बचने के लिए गुफा में चली जाती है तो उसे वहां एक और भेड़िया मिल जाता है, लेकिन Selene उसे मार देती है और उसकी गन की गोलियां देखती है जो कि तेजी से चमक रही थी। तभी वहां रेज आ जाता है। Selene उसे वहां चकमा देकर छुप जाती है। तभी उसे वहां कई सारे भेड़ियों की आवाज़ें आती हैं, क्योंकि वो एक भेड़ियों का घर था और उन सब का सरदार एक भेड़िया था जिसका नाम लूसियन था। तभी Selene अपनी हवेली में आती है और सबसे पहले वो गोली को चेक कराती है। पता चला कि गोली के अंदर सूर्य की किरणें थीं, यानी कि अल्ट्रावायलेट किरणें, इसलिए Vampire मर जाते हैं। तभी हम रावण को देखते हैं जो सभी Vampire का सरदार है। Selene उसे भेड़ियों के अड्डे के बारे में बताती है, लेकिन रावण Selene की बात पर विश्वास नहीं करता है, क्योंकि सभी Vampire को बताया गया था कि लूसियन भेड़िया मर चुका है और दुनिया में भेड़िए खत्म होने की कगार पर हैं। Selene इस बात पर गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि लूसियन भेड़िया अभी भी जिंदा है, जो कि सही भी है। तभी Selene विक्टर की समाधि को निहारने लगती है क्योंकि विक्टर उन सबका राजा था जो कि अब सो रहा है। तभी Selene अपने कैमरे को चेक करती है कि रेज भेड़िया किसी आदमी का पीछा कर रहा था, लेकिन क्यों? Selene यही बात तो रावण को समझाने की कोशिश करती है, लेकिन रावण उसे ही डांट देता है और कहता है कि तुम Vampire प्रजाति को बदनाम कर रही हो। कहानी में आगे हम भेड़ियों के डॉक्टर डॉक्टर एडम को देखते हैं जो अपनी प्रजाति का इंसान देख रहे हैं, जो कि एक Michael नाम का बंदा था। तभी हम Michael को देखते हैं जो कि हॉस्पिटल में रहता है। तभी हम रेज को देखते हैं जो कि डॉक्टर से अपनी गोलियां निकलवा रहा था।
लूसियन गुस्से में था क्योंकि इतने भेड़िए एक इंसान को नहीं पकड़ पाए। तभी हम रावण को देखते हैं, जिसे खबर मिलती है कि Selene गाड़ी से कहीं जा रही है। ये देखकर रावण को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन Selene Michael को लेने हॉस्पिटल पहुंच जाती है। जैसे ही Michael अपने कमरे में आता है, Selene उसे पकड़ लेती है, लेकिन तभी बहुत सारे भेड़िए वहां आ जाते हैं और Selene को आगे से घेर लेते हैं। Selene वहां से भागने की कोशिश करती है, इतने में ही लूसियन वहां आ जाता है और Michael को कंधे पर काट लेता है। तभी Selene आती है और वो Michael को साथ लेकर भागने लगती है। इधर लूसियन अपने शरीर की सारी गोलियां बाहर निकाल देता है और उनकी गाड़ी का पीछा करने लगता है। Selene गाड़ी में जख्मी हो जाती है, लेकिन वो Michael को लूसियन से बचाकर वहां से ले जाती है। लेकिन जख्मी होने की वजह से वो बेहोश हो जाती है और गाड़ी पानी में चली जाती है, जहां से Michael Selene को बचा लेता है। तभी हम लूसियन को देखते हैं जो Michael के खून का टेस्ट करता है और वो टेस्ट पॉजिटिव आता है। लूसियन डॉक्टर से बताता है कि मैंने उसे काट लिया है, दो दिन बाद पूर्णिमा की रात को वो भी भेड़िया बन जाएगा। तभी हम Michael को देखते हैं जो कि Vampire के महल में था। ये बात रावण को पता चलती है तो वो Selene को बहुत डांटता है और Michael को भगाने के लिए कहता है। इधर जैसे ही इरिका Michael के पास जाती है तो वो होश में आ जाता है और इरिका की हरकतें देखकर महल से भाग जाता है। ये देखकर रावण को गुस्सा आ जाता है और वो Selene को थप्पड़ मार देता है। अगले सीन में कालिया एक ऐसी गोली तैयार करता है जिसे भेड़ियों का मरना तय था। ये देखकर Selene काफी खुश हो जाती है। तभी हम रावण और लूसियन को देखते हैं जो कि आपस में मिले हुए थे और Selene का शक सही था। तभी Selene अपनी हिस्ट्री पढ़ती है जिसमें लिखा था कि लूसियन को रावण ने मारा था, इसलिए विक्टर ने उसको Vampire का सरदार बनाया था। तभी हम Michael को देखते हैं जो अपने दोस्त को बताता है कि उसे अजीब से सपने आ रहे हैं, लेकिन उसका दोस्त चुपके से पुलिस बुला लेता है, जिस कारण Michael को वहां से भागना पड़ता है। तभी हम Selene को देखते हैं जो विक्टर को सौ साल पहले ही जगाने का निर्णय करती है और विक्टर को रावण की सारी बात बता देती है कि कैसे वो Vampire प्रजाति को धोखा दे रहा था। तभी हम Michael को देखते हैं जो Selene की हवेली पर आ जाता है और Selene से मिलने के लिए कहता है। Selene Michael को देखते ही उससे मिलने के लिए चली जाती है। तभी इरिका रावण से बताती है कि Michael एक इंसान नहीं बल्कि एक भेड़िया है। तभी पीछे से विक्टर की आवाज आती है और विक्टर रावण को अपने पास बुलाता है। इधर Selene ये जानना चाहती थी कि लूसियन को Michael में दिलचस्पी क्यों है। तभी हम विक्टर को देखते हैं जो रावण को Selene की कही हुई बातें कह रहा था। तभी रावण विक्टर से कहता है कि आपको Selene ने सौ साल पहले ही जगा दिया है, जिससे विक्टर को गुस्सा आ जाता है। तभी हम Selene को देखते हैं जो Michael को एक सुरक्षित जगह पर पूछताछ के लिए लाई थी। इधर लूसियन अपनी फौज तैयार कर चुका था।
तभी Michael Selene से पूछता है कि आखिर तुम आपस में क्यों लड़ रहे हो। Selene बताती है कि भेड़ियों ने मेरे माँ बाप, भाई बहन सबको मार डाला था। वो मुझे भी मार डालते, लेकिन विक्टर ने मुझे बचाया था। उन्होंने मुझे अपने जैसा Vampire बना लिया था, तभी से मैं उनके साथ हूँ। तभी हम रावण को देखते हैं, जिसको एरिका अपने जिस्म के जाल में फंसाना चाहती थी, लेकिन रावण Selene को पसंद करता था। तभी दूसरी तरफ Michael और Selene में किस हो जाता है। Selene उसे बचाने के लिए एक जंजीर में उसे बांध जाती है। कहानी में Selene हवेली वापस आती है और वहां भेड़ियों की फौज हवेली पर नजर रख रही थी। तभी Selene विक्टर के पास जाती है और उसे बताने की कोशिश करती है कि लूसियन जिंदा है, लेकिन विक्टर Selene की बातों पर विश्वास नहीं करता है, बल्कि उसे Vampire के नियमों का उल्लंघन करने के जुर्म में उसे सजा भी देता है। तभी Selene को एक कमरे में बंद कर दिया जाता है। कहानी में आगे Vampire की जज एमिलिया आने वाली थी, जो Selene की सजा का निर्णय करती, लेकिन रावण एमिलिया को मरवाना चाहता था, इसीलिए एमिलिया के आते ही वहां बहुत सारे भेड़िए आ गए, जिन्होंने एमिलिया सहित बहुत सारे Vampire मार दिए और ये काम रावण ने करवाया था। तभी हम एरिका को देखते हैं, जो Selene को चुपके से आज़ाद कर देती है, क्योंकि वो रावण को चाहती थी। तभी विक्टर को दिखाया जाता है, जो खुद को आज़ाद कर रहा था। जैसे ही Selene Michael के पास जाती है, वैसे ही भेड़िया उसके पीछे आ जाते हैं। Selene Michael को पीछे से नीचे धकेल देती है। नीचे गिरते ही Michael को पुलिस वाले पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं, जो कि भेड़िए ही थे। तभी हवेली में एमिलिया का पता लगाया जाता है कि आखिर वो क्यों नहीं आई। तभी विक्टर रावण को अपने पास बुलाता है। रावण विक्टर से कहता है कि Selene महल से भाग गई, लेकिन Selene सबूत लेने गई थी। वो भेड़ियों के डॉक्टर एडम को पकड़ लाती है और सच बोलने के लिए कहती है। डॉक्टर एडम विक्टर को बताता है कि सारे भेड़िए Michael को इसलिए पकड़ना चाहते थे क्योंकि उसके खून में वे और ज़्यादा ताकतवर बन जाएंगे, क्योंकि जब मैंने Michael के खून का टेस्ट किया तो वो एक पार्टिकल तीन पार्टिकल में बदल रहा था। सच्चाई सामने आते ही रावण वहां से चला जाता है। तभी विक्टर को एमिलिया के मरने की खबर मिल जाती है और विक्टर को Selene पर विश्वास हो जाता है और वो Selene से Michael को मारने के लिए कहता है। तभी हम Michael को देखते हैं जो लूसियन की कैद में है। जैसे ही Michael लूसियन के ताबीज को देखता है, उसे एक सपना आने लगता है, जिसमें एक लड़की को विक्टर ने जिंदा जला दिया था और लूसियन वहां से भाग गया था। तभी Michael लूसियन से अपने सपने के बारे में पूछता है। लूसियन बताता है कि उसे विक्टर की बेटी से प्यार हो गया था तो उसने उससे शादी कर ली थी, लेकिन विक्टर उनके आने वाले बच्चे से परेशान था, इसलिए उसने अपनी बेटी को जिंदा जला दिया था और 600 सालों से वो भेड़ियों की जाति का दुश्मन है। तभी हम रावण को देखते हैं जो लूसियन से बताता है कि विक्टर जाग गया और उसे कोई नहीं मार सकता।
तभी Selene कुछ Vampire के साथ वहां पहुंच जाती है, जिसके डर से रावण डरने लगता है और लूसियन को गोली मार देता है। गोली लगते ही लूसियन नीचे गिर जाता है। तभी सारे Vampire मिलकर भेड़ियों पर हमला बोल देते हैं तथा एक एक करके उन्हें मारने लगते हैं। तब हम रेज को देखते हैं जो लूसियन को मरा पाता है और Vampire को मारने के लिए निकल जाता है और Vampire को मारने से पहले अपने रूप में आ जाता है और एक पंजे में ही Vampire को मार देता है। तभी हम Selene को देखते हैं जिसका पीछा भेड़िए कर रहे थे। Selene उनको आराम से मार देती है। इधर रावण वहां से भागने की कोशिश कर रहा था, तभी उसे Vampire दिख जाता है जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाता है। Selene जाकर Michael को छुड़ा लेती है और उसे किस करने लगती है। लूसियन ये सब देख रहा था। तभी विक्टर पर एक भेड़िया हमला करता है जो कि रेज था, लेकिन विक्टर उसे अपने हाथों से ही मार देता है। लड़ाई बहुत ही भयंकर तरीके से चल रही थी। Selene Michael को अपने साथ लेकर भाग रही थी, तभी आगे उन्हें रावण मिल जाता है। रावण तुरंत ही Michael को तीन गोली मार देता है जिससे Michael मरने लगता है। रावण Selene से अपने साथ चलने के लिए कहता है और उसे कुछ सच्चाई बताता है कि तुम्हारे परिवार को भेड़ियों ने नहीं बल्कि विक्टर ने खुद मारा था और वो तुम्हें इसलिए नहीं मार सका क्योंकि तुम में उसे अपनी बेटी सोनिया नजर आती थी। ये सुनने के बाद Selene अचंभित रह जाती है। तब पीछे से लूसियन आ जाता है और वो रावण को जख्मी कर देता है। फिर वो Selene से Michael को काटने के लिए कहता है क्योंकि उसके काटने के बाद वो आधा Vampire और आधा भेड़िया बन जाता और दोनों से ज़्यादा ताकतवर होगा। तभी Selene Michael को काट लेती है। तभी विक्टर आ जाता है और Selene को उठाकर फेंक देता है। फिर Michael को मारने लगता है। Selene सारी सच्चाई विक्टर को बताती है। इधर Michael भेड़िया और Vampire में बदल रहा था। विक्टर Selene से कहता है कि अगर तुमने भी मेरी बेटी की तरह किया तो वो तुम्हें भी मार दूंगा। तभी विक्टर और Michael में बहुत भयंकर लड़ाई होने लगती है, जिसमें Michael कुछ देर जीतने के बाद हारता नजर आ रहा था क्योंकि विक्टर के अंदर बेशुमार ताकत थी। विक्टर Michael को मारने ही वाला था, इससे पहले ही Selene ने विक्टर का मुंह काट दिया और विक्टर वहीं पर मर गया। तभी कहानी में आगे भेड़ियों के डॉक्टर का खून यानी डॉक्टर एडम का खून मार्कस की समाधि में चला जाता है, जिसमें मार्कस की आंखें खुलती हैं और ये कहानी का अंत यहीं पर हो जाता है। दोस्तों, अगर आप इस कहानी के आगे की कहानी देखना चाहते हो तो इसका पार्ट टू देखना होगा। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।